केजडिवाल का आब आदमी छवी पर सवार वाइरल डिलर वीडियो ने मचाई राशनी ती मेहल चल जी हाँ नमस्कार के विशेश डिपोर्ट में आपका अस्फागत है महपुजा आपके साथ दिल्ली केर्विन केजडिवाल का हाल ही में एक वीडियो वाइरल वा जो इस समय काफी चर्चा का विशेश बंद गया है इस वीडियो में केजडिवाल एक शानदार डिनर पार्टी का आनंग लेते हुए नजर आ रहे है जहां भव्य सचावत और महेंगे बिंजन सामने है वीडियो में उनकी साथ उनकी पतनी सुनिता केजडिवाल और कुछ अन्य लोग भी मौजुद है इस वीडियो को लेकर भाजपा और कॉंग्रेस ने उनकी साथगी की छवी पर सवाल उठाया है और उन्हें घेरते हुए आलूचनाई की जारी है भाजपा के वरिश ने ता शायनवास हुसें ने इस वीडियो को लेकर तीखा हमला क्या है उन्हेंने कहा केश जिवाल ने खुद को हमेशा आदमी के डूप में पेश किया था लेकिन अब यहाँ सब एक दिखावा सावित हो रहा है पहले मफलर पैनकर वहाँ दिल्ली की समस्याओं पर बात करते थे लेकिन अब वहाँ खुद शाही जीवन जी रहे हुसें ने यह भी कहा कि केश जिवाल ने कभी यहाँ दावा किया था कि वहाँ सरकारी आवास नहीं देंगे लेकिन उन्होंने शीश महल जैसा महल बनवा लिया है और अब वह सरकारी कारों के बजाए हैले कैप्टर से यात्रा करते हैं फुसें ने आगे कहा यह भी जोड़ा केश जिवाल का असली चैरा अब सब के सामने आ चुका है वही कांग्रिस निता संदीब दिक्षित ने भी स्वाइरल वीडियो पर प्रतिक्रिया देते हुए कहा कि केश जिवाल को दुर्भाग्यपोन बताया उन्हें कहा केश जिवाल हमेशा अपनी सादगी को दूसरों के खिलाफ हतियार के रूप में इस्सेमाल करते रहे हैं लेकिन इस वीडियो ने उनकी कतित सादगी की सच्चाई उजागर कर दी है उन्हें हमेशा अपनी छवी को विनम्र और साधारन विखने की कोशिश की जबकि अब वहाँ फव्य जीवन का हिस्साब बन चुके है दिख्षित ने यह भी कहा जबके जिवाल डाल रोटी खाते थे तब उनके पास और कोई भी कल्त नहीं था अब जब उनके पास सत्ता और धन है तो उनकी भूख बढ़ गई है इस वीडियो में दिख रही मिला सीता को लेकर सोशल मीडिया पर भी जम कर भास हो रही है जहां कुछ लोग इसे बाज एक वेक्तिकत घटना बानते वे चुप हैं तो वही कई लोग क्या सवाल उठा रहे हैं कि क्या केशिवाल का आमादमी वाला नारा अब पूरी तरह से खोकला हो गया है क्या सादगी का दिखावा कर सत्ता में आए इस नेता कासली उद्देश केवल अपनी भव्यता और विला सिता बढ़ाना था इस वाइरल वीडियो ने केशिवाल की चवी पर एक बड़ा सवाल या निशान खड़ा कर दिया है क्या यहाँ सब उनके सादगी के दावे के उलत है या फिर वहाँ बस अपने असल स्थिती से समझाता करने के लिए मजबूर हो गया है या सवाल अब दिल्ली के आम लोगों के मन में भी पैदा हो चुकी है इस वीडियो के बाद केश्रिवाल के चवी पर सवाल उठने लगे है जो पहले खुद को एक साधारन और आम आदमी के नेता के रूप में प्रस्तुत करते थी अब सोचल मेरिया पर लोग उनके आम आदमी वाले नारे के आलोचना कर रहे हैं या कहते हुए कि उन्ता जीवन अब आम लोगों से कहीं दूर है यसे और भी अपडेश चानले के लिए बने रहे हैं के इपनिस 247 के साथ लाइक शेर सब्सक्राइब करना ना भूले